असाम लेकुम स्टूडेंट्स आज हम डिसकस करते हैं डिफरेंट टाइपस ऑफ केपिटल तुम्हें क्यूरी है स्टूडेंट्स को समझ नहीं आती कि डिफरेंट क्या डिफरेंट है बिट्विन ऑथराइज इसूट काल डप एंड सबस्क्राइब केपिटल और पेड़ सबसे पहले हम देखेंगे कि और ऑथराइज केपिटल क्या है और अथराइज केपिटल एक्टल एक्चली जब एक कम्पनी मारकेट में एंटर होती है तो वो अपने आपको एक मैक्सिमम लिमिट के साथ रिजिस्टर करवाती है कि मैक्सिमम हम कितना फंड जो है वो 1000 shares के साथ company अपने आपको registered करवाती है और एक share जो है वो 10 रुपीज का है तो आपका authorized capital कितना होगा वन लैक रुपीज इनके company वन लैक तक अपना जो fund है वो raise कर सकती है अपनी investment को वन लैक रुपीज तक raise कर सकती है यह मैंने एक estimated value ली है ठीक है यह है आपका authorized capital और issued capital क्या है जितना आपका authorized capital है यह तो एक maximum limit है कि इतने shares आप अपने issue कर सकते हैं लेकिन companies उतने ही share issue नहीं करती है हमेशा में start में उससे कम share issue करती है जो उनकी maximum limit होती है तो for example आप अपने authorized capital में से ही 10,000 में से 5,000 share issue कर देते हैं जर्नल पबलिक को एक share की value क्या है 10 है तो its mean company को 50,000 रुपीज चाहिए तो एक share आपका कितने का है 10 रुपीज का है तो आपको कितने रुपीज चाहिए 50,000 चाहिए यह 50,000 आपका issued capital होगा और company जो है एक ही time पे यह सारे के सारे पैसे नहीं मंगवाती है different installments में मंगवाती है for example जब आपने application submit करवानी है कि आप उस company के share holder बना चाहते है और बना चाहते है तो आपने application के साथ 3 रुपीज submit करवाने है जब आपके application accept कर ली company ने वो आपको share allot कर रही है तो allotment के time पे आपने 3 रुपीज submit करवाने पार share और 4 रुपीज जो है वो आपने remaining रख लेने व वो आपसे 4 रुपीज फिर ले लेगी total share की price 10 ही रहेगी mean आप क्या करेंगे for example आपने 100 shares purchase की है उस company के तो जब आप application submit करवाएंगे 3 रुपीज पर share आप 300 तब submit करवाएंगे और जब आपको share allot हो गए तो 300 आप तब submit करवाएंगे तो ये 4 रुपीज जो है ये आप रख call करेंगी mean ये इंस्टॉल्मेंट है जब company आपको कहेगी तब आपको ये submit करवाना होगा ठीक है issued capital आपका authorized capital का ही part होता है लेकिन ये maximum limit है यहां तक हम issue capital को raise कर सकते ही ये आपका issued capital है issued capital हमेशा से less than or is equal to आपका authorized capital होता है mean issued capital authorized capital से less than भी हो सकता है और authorized capital के equal भी हो सकता है mean उसे आप 10,000 share भी कर सकते हैं issue लेकिन यूजली ऐसा companies करती नहीं है उसके बाद है आपका subscribe capital subscribe capital actually public ने जितनी applications submit करवा दीं कि हम आपके share holder बनना चाहते हैं उसको हम subscribe capital कहते हैं ठीक है actually public applied for purchase the shares of the company तो उसको हम subscribe capital कहते हैं subscribe capital आपके issued capital का part होता है तो आपका जो subscribe capital है वो always is equal to या less than issued capital होता है mean application अगर ज्यादा आजाएं तो आप ज्यादा application ही रखते हैं इसको हम over subscription कहते हैं मिना आपने 5000 application demand की हैं अगर आपको 5000 से ज्यादा application आजाएं तो इसे हम over subscription कहते हैं वो application हम refund करते हैं और अगर कम application आजाएं तो आपको उतनी ही application जो है वो अलोट करनी पड़ती हैं तो आपकी जो subscribe capital है वो always less than or is equal to issued capital होता है तो called up capital आपका issued capital का ही part होता है मैंने आपको पहले भी बताया है कि application के time पे 3 rupees per share company ने ले लिए और allotment के time 3 rupees ले लिए तो ये वाली जो statement है इसको हम called up capital कहते हैं कि जितनी installment company ने ले ली है आपसे उसको called up capital कहते हैं ये company ने भी रखवाया है ये भी आपसे लिए नहीं है तो actually इसको हम क्या बोलेंगे uncalled up capital कि जितना company ने पैसा आपसे ले लिया है against the shares वो आपका क्या होगा called up capital होगा remaining आपका क्या होगा uncalled up capital होगा उसके बाद है आपका paid up capital paid up capital actually वो amount जो share holders ने pay कर दी है paid up capital और subscribe capital almost same है paid up capital वो amount जो actually share holders ने apply कर दी है जैसे मैंने आपको बताया कि 5000 shares है एक share आपका कितने का है 10 का है तो आपने ये 10 rupees एक ही दफा में ने लेने आपने installment में लेने जैसे मैंने आपको बताया कि आपने 4 example अगर 100 share किसी ने खरीदे हैं तो वो 3 rupees at the time of application and 3 rupees at the time of allotment आपको submit करवाएगा तो आपने 5000 share issue की है तो 4500 वो share holder है जिनोंने अगींस ता share 6 rupees submit करवाएगा तो आपके पास कितने वैसे आगे 27000 500 वो share holder है जिनोंने 6 भी submit ने करवाएगा जिस्ट कितने करवाएगा 3 rupees करवाएगा जिनोंने उनके पास 6 भी affordable नहीं थे उन्होंने का जी हम अभी 3 करवा सकते हैं उन्होंने 3 rupees submit करवाएगा तो यह आपके पास 1500 इसेंस में आगया तो company के पास total कितना पैसे आए 28500 तो 28500 जो pay कर दिया हुआ है share holders ने उसको हम क्या बोलते है paid up capital बोलते है समझागी अब आपको called up paid up और subscribe capital में क्या difference है ठीक है और के बता हुआ हुआ है